My YouTube family, welcome back to my channel. तो चलिए आज हम पन, Palak paneer बनाते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे हमने यहाँ पे पालक को अच्छे तरीके से बॉईल कर लिया है। देखिए इसे इसे हमें अच्छे तरीके से बॉईल कर लेना है, जिससे कि पालक का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अगर बढ़िया तरीके से बॉईल हो जाता है तो। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे पालक को पाँच से सात मिनट तक हाई फ्लेम पे अच्छे से बॉईल कर लिया। इसे हमने ढक दिया था, जिससे कि बहुत ही जल्दी से ये बॉईल हो गया, अच्छे से उबल गया है। देखिए, जब ये अच्छे तरीके से उबल जाएगा फिर इसको हम निकाल लेंगे। इसे निकालने के बाद हम तुरंत इसे ठंडा पानी में डाल देंगे। ठंडा पानी में अगर इसे हम डालते हैं तो इसका कलर नेचुरल जैसा कलर रहता है वैसे ही रहेगा। बहुत ही अच्छा इसका ग्रीन कलर आएगा, मतलब लुक वाइज बहुत ही अच्छा दिखता है। देखिए, हमने इसे ठंडे पानी में डाल दिया। अब यहाँ पे हमने एक कढ़ाई को गर्म होने के रख दिया है। यहाँ पे हमने सर कढ़ाई में सरसों का तेल डाला है। जब तेल अच्छे से गर्म हो गया फिर इसमें हमने थोड़ा सा जीरा डाल दिया है। जब जीरा अच्छे से पक जाएगा उसके बाद यहाँ पे हमने कुछ खड़े गरम मसाला लिया है, प्याज ले लिया है, एक हमने दो हमने यहाँ पे हरी मिर्च को कट कर लिया है, इसे डाल देंगे और अच्छे तरीके से इसे गोल्डन ब्राउन तक भुनेंगे। और यहाँ पे हमने 10 से 12 लहसुन की कलियाँ ली हैं। खड़े गरम मसाला में यहाँ पे हमने गोल मिर्च ले लिया है और थोड़ा यहाँ दालचीनी लिया है। बस इतना ही हमने लिया है, जिससे कि आप देखना बहुत ही अच्छा सब्जी का टेस्ट आता है। थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा है। अब देखिए इसे अच्छे तरीके से हम ब्राउन होने तक पकाएंगे। अब यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को कट कर लिया, इसे भी डाल देंगे। टमाटर को हमें तब तक पका लेना है जब तक एकदम अच्छा तरीके से सॉफ्ट ना हो जाए। बहुत ही अच्छे तरीके से इसे हम देखेंगे अच्छे से सॉफ्ट हो गया तब तक इसे हमें पकाना है। अब थोड़ा सा नमक डाल देंगे, जिससे कि कुकिंग प्रोसेस बहुत ही फास्ट हो जाएगा। बहुत ही अच्छे तरीके से टमाटर, प्याज, लहसुन, मिर्ची जो है बहुत ही अच्छे तरीके से कुक हो जाएंगे। तो देखिए हमारा टमाटर, प्याज, लहसुन, मिर्च, अदरक ये सब बहुत ही अच्छे तरीके से पक गए हैं। देख सकते हैं जैसे कि आप वीडियो में।
अब इसे हम ठंडा होने के लिए एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे अच्छे तरीके से ठंडा होने देंगे। फिर इसका एक हम स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। जब बहुत ही अच्छे तरीके से ठंडा हो जाएगा तब इसका पेस्ट हमें तैयार कर लेना है। अब चलिए हम अपने पालक को देखते हैं। तो देखिए हमने पालक को ठंडे पानी में डाल दिया था। अब इसे हम एक जार में डाल के इसका भी एक बहुत ही अच्छा स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे, पीस लेंगे। तो हमने यहाँ पे सारे पालक को पीस लिया है। अब सेम उसी जार में यहाँ पे हमने जो लहसुन मिर्च का जो ये हमने भून के रखा था ना, इसे डालकर अच्छे तरीके इसका भी एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब फ्रेंड्स इसमें हम थोड़ा सा धनिया डालेंगे यहाँ पे। आप एक बार ज़रूर से ऐसे धनिया डाल के बनाइए, बहुत ही बढ़िया बनता है। अब यहाँ पे हमने मटर को भी थोड़ा सा लिया है, मटर को अच्छे से भून लिया है। ये जो हमने पेस्ट तैयार किया था वो है लहसुन, यहाँ पे हमने हरी मिर्च ले लिया है, कसूरी मेथी, ये मसाले हैं, धनिया जीरा का पाउडर है, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ा सा गरम मसाला और टर्मरिक पाउडर है। ये है पालक प्यूरी। और फ्रेंड्स हमने यहाँ पे पनीर को एकदम हल्का सा तेल डाल के इसे बस गर्म किया, ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करना है। अब एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में सरसों का तेल डालेंगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। अब जीरा को थोड़ा सा रेड होने देंगे। जब जीरा थोड़ा सा रेड हो जाएगा फिर इसमें हम हरी मिर्च डाल देंगे, लाल मिर्च डालेंगे, थोड़ा सा कसूरी मेथी डालेंगे। फ्रेंड्स मैं इसी स्टेज पे कसूरी मेथी डालती हूँ। कई लोग सब्जी बन जाए तो उसके बाद उसे थोड़ा सा हल्का सा गर्म करके डालते हैं, बट आप इस स्टेज पर डाल के देखिए टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, बहुत ही अच्छा सुगंध भी आता है। तो आप एक बार ज़रूर से ट्राई करिए, अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो करते हैं तो कोई बात नहीं। तो देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से हमारा मिर्च पक गया है। देखिए यहाँ पे हमने गैस के फ्लेम को स्लो रखा है, जिससे कि बहुत ही अच्छे मतलब ज़्यादा ही पक जाता है तो उतना टेस्ट अच्छा नहीं आता है। जब ये थोड़ा सा रेड हो जाएगा उसके बाद जो हमने पेस्ट तैयार किया था, टमाटर प्याज का, हरी मिर्च का, ये जो सारे हमने भून के पेस्ट तैयार किया था उसे डाल देंगे। और फ्रेंड्स अब इसमें थोड़ा सा हमने धनिया, हरी वाली धनिया पत्ती आती है उसे डाल दिया है। अगर आप नहीं डालते हो तो एक बार ज़रूर से डाल के देखना, बेहद अच्छा टेस्ट आता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। मतलब सिर्फ एक हम धनिया की पत्ती डाल देते हैं तो इसका टेस्ट इतना ज़्यादा इनहेंस हो जाता है ना। तब एक बार ट्राई करना और मेरे को कमेंट में बताना कैसा लगा। अब इसे हम अच्छे तरीके से भूनेंगे, जब तक किनारे किनारे से ऑयल रिलीज ना हो जाए तब तक इसे हमें भूनना है। देखिए अब यहाँ पे गैस के फ्लेम को हमने हाई कर दिया है, जिससे कि बहुत ही जल्दी तरीके से हमारे मसाले जो अच्छे से भुन जाएँगे।
और इसे हमें लगातार इस तरह करते रहना है, जो कि बहुत ही यहाँ पे हमने थोड़े से कम क्वांटिटी में ऑयल लिया है, क्योंकि हमने सारे चीज़ों को फ्राई कर दिया, इसलिए यहाँ पे यहाँ पे तेल की क्वांटिटी हमने थोड़ा रखा है। अब हम यहाँ पे डाल देंगे पालक प्यूरी। और फ्रेंड्स, हमें पालक को भी एकदम बहुत ही अच्छे तरीके से, ज़्यादा एकदम बारीक भी नहीं पीसना, एकदम मीडियम पीसना है, जिससे कि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा है। तब सारे बेसिक मसाले हैं, धनिया जीरा पाउडर, टर्मरिक पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक है, और थोड़ा सा इसमें हमने काली मिर्च का भी पाउडर डाल दिया है और थोड़ा सा गरम मसाला है। अब सभी को डाल के ढक के अच्छे तरीके से पकाएँगे, जब तक किनारे से तेल ना निकले तब तक पकाना है। इसे ढक के पकाना है। अगर आप इसे ढक के नहीं पकाते हैं तो इसमें से एकदम बबल निकलते हैं, इसलिए इसे ढक के अच्छे तरीके से कुक करना है। हाई फ्लेम पे कुछ टाइम करेंगे, फिर हम गैस के फ्लेम को स्लो कर देंगे। तो देखिए, इसे हमने पाँच से सात मिनट तक स्लो फ्लेम पे, हाई फ्लेम पे ऐसे करके पकाया है। इसे ढक के अच्छे से पकाया। देखिए हमारा मसाला है जो अच्छे से पक गया है। अब इसमें हमने जो मटर को भून के रखा था उसे डाल देंगे। यहाँ पे फ्रेंड्स हमने मटर को अच्छे तरीके से भुना है। आप चाहे तो इसे बॉईल भी कर सकते हैं, बॉईल करके इसे हल्का सा भून के भी डाल सकते हैं। जैसा भी आपको टेस्ट अच्छा लगता हो वैसा डाल दीजिएगा। कई कई लोगों को बॉईल किया हुआ का टेस्ट अच्छा नहीं लगता है, तो इसलिए हमने इसे हल्का सा भून लिया है। उसके बाद इसे हम डाल के अच्छे तरीके से मसाले में कुक कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे।
ढक देंगे और इसे अच्छे से कुक होने देंगे। अब थोड़ा सा और पानी डालेंगे और दो से तीन मिनट तक या फिर पाँच से पाँच मिनट तक इसे कुक कर लेंगे। जब तक मतलब इसका कलर अच्छा नहीं दिखे मतलब थोड़ा सा ऐसा दिखे कि पक गया है, उस टाइप का कलर दिखे, तब तक इसे पका लेना है हमें। तो देखिए हमारा मतलब सब्ज़ी बन के तैयार हो गया है। थोड़ा सा इसमें और पानी ऐड किया है हमने और इसे एक दो उबाल आने तक अच्छे से पकाएँगे। अब यहाँ पे जो हमने पनीर को भून के रखा था उसे डाल देंगे। पनीर को डालने के बाद इसे एक से दो उबाल आने तक पकाएँगे। इसे अच्छे तरीके से पनीर के, पनीर को मिक्स कर देंगे मसालों में। और फ्रेंड्स, अगर आप इसे और भी ज़्यादा टेस्टी बनाना चाहते हैं तो आप इसे एक एक प्याज, एक खड़ा मतलब लाल मिर्च हो और थोड़ा सा जीरा हो, इसे आप इसे तड़का दे सकते हैं। तड़का मतलब इसमें डाल सकते हैं, उससे भी टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। लेकिन हमने यहाँ पे ऐसे इसे सिंपल रखा है, इसलिए हमने यहाँ पे आज तड़का नहीं दिया है। तो अगर आप इसे और भी ज़्यादा टेस्टी बनाना चाहते हो तो आप ऐसे बना सकते हो, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है उस टाइप का भी। तो देखिए हमारा सब्ज़ी बन के तैयार है, क्योंकि आज हमने ऐसे थोड़ा सिंपल रखना चाहिए, इसलिए हमने यहाँ पे इसे तड़का नहीं दिया है। आप अगर ऐसे प्याज वाला तड़का देते हैं तो बहुत ही अच्छा प्याज का मतलब एक अलग सा ना फ्लेवर उभर के आता है। तो एक बार ज़रूर से ट्राई करना। तो देखिए हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी पालक पनीर और मटर का सब्ज़ी बन के तैयार है। तो आप लोग भी ज़रूर से इस विंटर सीज़न में एक बार ट्राई करना। और वीडियो पसंद आ जाए तो ज़रूर से लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और अपने ढेर सारे फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी करना। फ्रेंड्स ज़रूर से कमेंट्स में बताना आज की रेसिपी कैसे लगी है। तो देखिए हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही हेल्दी पालक पनीर और मटर का सब्ज़ी बनकर तैयार है। ज़रूर से आप भी अपने घर पे एक बार ट्राई करिएगा। Thanks for watching. Bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay connected.